आईए बात करते हैं, अगर इरान, इजराइल, युद्ध भयानक रुख अपनाता है, तो कौन से देश किसके साथ खड़े होंगे? ये युद्ध धीरे धीरे वर्ल्ड वार तीन का रुख अपनाता हुआ दिख रहा है। तो हम बात करने जा रहे हैं, जैसे पहले दो वर्ल्ड वार में दुनिया दो गुटों में बढ़ गई थी, क्या इस बार दुनिया इसी तरह अलग-अलग बंटेगी और बंटेगी, तो कौन सा देश किसका साथ देगा? सबसे पहले बात करते हैं, इस युद्ध की ये चल तो मीडिल इस्ट में रहा है, लेकिन इससे पूरी दुनिया किसी न किसी तरह से प्रभावित हो रही है। इससे सभी देश अपना अपना सपोर्ट दोनों के बीच दिखा रहे हैं या उनके बयानों के माध्यम से नजर आ रहा है। साथ ही अमेरिका ने अपनी मिलीटरी को इसराइल में हो रहे मिसाइल हमलों से इसराइल की मदद करने का निर्देश जारी किया है। साथ ही यूरोपिय देश भी इस्राइल के साथ खड़े हो सकते हैं, जिनमें फ्रांस, जर्मनी, यू के जैसे देश इस्राइल का साथ दे सकते हैं. यू के बाद साथ ये थी, अब बात करते हैं कौन से देश दे सकते हैं इरान का साथ. वही अगर इरान की बात करें, तो मध्यपूर्व के देश इरान के साथ खड़े होते हुए दिख रहे हैं, लेकिन सौधी अरब और UAE ने अभी तक इस वार से पूरी तरह से खुद को दूर रखा हुआ है. वही बहरीन और ओमान ने अभी इस इरान अटैक पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दी है. इसराइल के विरोधी देश इरान का साथ दे सकते हैं और रूस और चाइना भी. इस युद्ध में इरान का साथ दे सकते हैं वही तुर्की ने भी अभी तक इस युद्ध से खुद को दूर रखा हुआ है अब बात करते हैं भारत किसका साथ देगा अगर भारत की बात करें तो भारत के लिए किसी एक का साथ देना मुश्किल होगा क्योंकि इज्राइल भारत के लिए एक बड़ा ट्रेड पार्टनर है और भारत इज्राइल से सेना से जुड़े हथियार और टेक्नोलोजी का व्यापार करता है साथ ही इरान से भी दोस्ती बनाए रखना जरूरी है क्योंकि भारत ने चार बहा बंदरगाहा पर बड़ा इन्वेस्टमेंट किया हुआ है और भारत इरान से कच्चा तेल और नैच्रल गैसे निर्याद करता है तो इस वजह से भारत के लिए कोई एक स्टैंड लेना मुश्किल होगा अभी तक भारत सरकार ने इस पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दी है